आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार इसमृती इरानी मिर्जापुर पहुचे जहाँ उन्होंने चुनाव के परेड ग्राउन में चुनावी जनसभा को संबोधित किया इस दोरान अनुराग ठाकुर ने कहा कि अखलेश साथ समुद्रपार पास साथ से थे आपदा के समय भी वो भै और भ्रहम फिला रहे थे दस मार्च के बाद वो यही कहेंगे कि वही हवा है वही सपा है जनतास अब इसके इससे खफा है करना इनको दफा है इवियम बहुत बेवफा है तो यह लाइने बोली है अनुराग ठाकुर ने जब चुनार में जनसभा को समबोधित करने का है अखलेशी साथ समुद्रपारी पिछले पांच साल थे आपदा के समय भी जनता को भै और भ्रहम फिला रहे थे और दस मार्च के बाद यही कहेंगे वही हवा है वही सपा है जनता जिनसे खफा है करना इनको दफा है दस मार्च को अखलेशी आदब कहेंगे इवियम बहुत बेवफा है जो मदद की जिनोंने सेवा करने का काम किया जनता उनको ही चुनेगी फिर एक पर मोदी होगी जिको चुनेगी बुलंद शेहर में नगरपालिका किला परवाही का मामला सामने आया है जोहां बिगडी होई सीवर लाइन के चक्कर में लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है जिससे परिशान इस्तानिय निवासी पलायन को मजबूर हो रहे हैं नगरपालिका में शिकायत करने के बावजूद लोगों को कई समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है और लोगों को निराश ही होना पड़ रहा है बता दे कि बुलन शेहर के देवीपुरा कर ये पूरा माम में बताया जारा है जहां पे सीवर लाइन काफी खराब है पूरा फ़र्ट से बोलों ये हमारे गली में सीवर नाइन और पाइपलाइन डली थी उसके बाद हमाएं मकानों में जो है चटकन आने लगी और आज जो है मकानों की इस्तिति इतने ब्याना को चुगे कि मकान कभी विगर सकता है हम लोग यहां से पलाइन करने की स्थिति में आची गए मकानों को चोड़के और सारे जीवन की धरवर जो हमने मकान बनाया था आज जो है हमें मौत का रूफ दिखने लगाए रूस यूक्रेन युद्ध के बीच फसेद वरिया के चात्रों के वापसाने पर सदर सांसर भाजपा जिलाद्यक्ष ने भाजपा पदादिकारियों के साथ चात्रों के घर पहुचकर उनसे मिलाकात की वही सदर सांसर डॉक्टर ड्रमापती रामतर पार्थी ने भाजपा पदाधिकारियों के साथ यूक्रेन में MBBS दुतियों और दुते की चात्रा अनुष्का सिंग के घर पहुच के चात्रा का हाल जाना और हर प्रकार के सही ओक का भरोसा भी दिया सांसर ने कहा कि उनके भविश्य का मोधी सरकार ख्याल रखेगी सरान चात्रा ने प्रधानवंतरी और केंडर सरकार को धन्यवाद दिया ऑप्रेशन गंगा के तहत यूक्रेन में फसे चात्र चात्रा को भारत लाया जा रहा है इसी कड़ी में यूपी के उननाव से सकुषल चार स्टूडेंट लॉटे जिनका अस्थानी ये लोगों ने भविश्वागत किया वहें चात्रों के सकुषल घर वापसी पर चात्रों के परीजनों में खुशी का महौल देखने को मिला यूकरेन में उत्पना अपात कालियर पस्तितियों के दृष्टिगात जन्पत के फसे हुए पंद्रा चात्रों में से अब तक 9 चात्र अपने घर पहुँच चुके हैं जिसमें अकबर पुरा नई बस्ती निवासी मुहमद आमिर वही तहसील केसर गज के ग्राम हुजूर पुर निवासी रविंद्र कुमार शुकला समेत कई चात्र सकुषल अपने अपने घर पहु आते थे फिर आते थे खाना बनाने के लिए लेकिन हम पहुंच नहीं पाते थे खाना बनाने के लिए या खईने के लिए कोई चीजें क्योंकि तुर्ण फिर सायरन बज जाता था हमें तुर्ण फिर भाग के जाना पड़ता था सर अभी जिस दिन ये मीटिंग होई है फिर जिन हमें मौका मिला निकलने को, हमारी इंटीन अंबेसी ने इडवाईजी जारी की, कि जिन हम निकल劔र के बार्डर की तरफ जाएं, सफिर हम लोगों उस दिन ट्रेन पगढ़के सर हम लोग पहुंचे बॉर्डर की तरफ फिर वहां सर टाइम लगा बॉर्डर क्रास करने में अगरी 50-60 किलो मिटर लोगों को पैदल चलना पड़ा बॉर्डर क्रास करने के लिए प्रताबगड के लाल गंज पुलिस ने एक अभियुक्त के गिरफतार कर जेल भेज़ दिया है गिरफतार किये गए अभियुक्त के पास से रिवॉलवर और कार्तूस के साथ एरिक्षा बरामत किया गया है वहें लाल गंज में सीओ लाल गंज नी प्रेस कॉन्फरेंस कर मामले का खुलासा किया है मुग्बिर की सूचना के बाद एक टीम गठित की गई वहें लीलापुर चौकी छेत्र के अभियुक्त की गिरफतारी की गई है जी कल दिनांग 4.3.22 को रात्तिरी में अंजनी बर्मा पुतराकेश बर्मा निवासी भालोरपूर ने आकर सुचना दिया कि मैं आलू लादने डीके ढवा के पास गया था जहां पे एक ब्रेक्षी ने रिवालवर दिखा कर मेरा ए रिक्सा लूट लिया जिसके सम्मन में ठाना हाजा पर मुपदमाप म जित्या गया तथा ठाना द्रस लालगन को पुलिस अधिषग मोहदे अब मेरे संकर मेरे दवार कर निर्देश दिया गया इनके द्वारा अपनी टीम चौकीन चार्ज लिलापूर और चौकीन चार्ज रानित कैथोला वह स्वयन के द्वारा उई रिक्षा के अभिक्तियों को पकड़ने के लिए अभ्यान चलाया तथा राती में ही चैरवड़ पांच की राती में ही एक व्यक्ति इसका नाम रामचन पटेल साना पंचन पटेल उम्रे 40 वर्ष ग्राम सराय लिलावती थाना लाल गंच को मैं इरिक्षा के गिर्टार किया उसकी जामा तलासी से एक 32 बोल की रिवालवार दो कार्थो जिन्दा परामच रुआ इस तरह लुटी गई इरिक्षा परामच रुआ है अभ्यूक्त को समय से जल बिजा जा रहा है इस खबर प्रेम मिश्रा जुड़ चुके प्रताबगर्ण से प्रेम क्या कुछ जानकारी है क्या क्या चीज़े अभ्यूक्त के पास से बरामच हुई है जी बिलकुल बता दे जनपर तताबगर्ण में लाल गंच खोतवाली चेतर में आज एक बड़ी कामयादी हासिल लगी है वहीं बता दे कि अभ्यूक्त के पास से एक चोरी का इरिक्सा बरामच किया गया है वहीं एक अभ्यूक्त के पास से रियॉलवर जो की 32 बोर की है वो बरामच की गई है दो अदत जिंदा कार्तूस भी बरामच की गई है बता दे कि मुग्विर की सुचना पुलीस बताई जाती है कि मुग्विर की सुचना जबाद घेरा बंदी करते विए लीला पुर्चो की छेतर से अभ्यूक्त की गिरफतारी की गई है वहीं बता दे कि कई दिनों से ये अभ्यूक्त को लगातार पुलीस की तलाज थी लेकिन अभ्यूक्त लगातार भागने में सफल रहता था कई बार पुलिस ने अपनी पुरी टीम को लगाता लगाया लेकिन वह अभ्यूक तो वहीं से तला निकल जाता था ऐसे कई बार अभ्यूक तो जो था वो छोटी घटनाओं को लूट का अंजाम देता था जिसे ए रिक्से की बात की जाया और वहां से रफू चक्कर हो जा जाता है तो कहीं न कहीं है साथिर अभ्यूक्त को पुरी तरीके से पुलिस नी धम होतने में आज पामयाग हुई है जी बहुत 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 शुक्रिया वाएं से जुड़ने के लिए तो मावजान कारी के लीज खबर पर मैसेस समधा तप्रेम मिश्रा जुड़े थे पताब गर से पुलिस ने शवक को कबज मिले कर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है वहीं पुलिस मामले की जाच में जुटी है मतादे की विजाईगर थाना इलाके के गोकुल पुरगाओ का ये मामला बताय जा रहा है पुलिकर्सी के खबर सामने आई है जहाँ पे महिला का शवल लटकावा पंखिस से मिला जिसके बाद परीचनों ने सिस्राल पक्ष पर हत्या का आरोप लगाया है मतादे की मौत के बाद दोनों पक्षों ने जुमकर हंगामा किया तीन वर्ष पहले ही महिला की शादी हुई थी पुलिस ने शवक को कब्स में लेकर पोस्मॉटम के लिए भेज दिया है पुलिस मामले की जाच में जुट गाई है विजाएगार थाने इलाखे के गोकुल पुर गाव का ये मामला पताया चुआ रहा है हम बात्चीत कर रहे थे इन लोगों ने हमारे साथ बत्तमीजी करी हमारी बांजी के सब्सुए खांसी लाया कहत्ता कर दिन लोगों ने आपको पता चला कि अदर तो यह परिसान करते थे क्या बात है दाइज बांगते थे क्या दिक्कतारी है अब तंग्रा क्या लड़की का नाम क्या है जीप सिका कितरे दिन हो गए अभी साधी को कितरे दिन हो गए लगए उसके पास मिजनौर में पेट्रॉल पंके निर्माना धीन चल रहे काम के दौरान हाथसा हो गया जिसमें एक मजदूर की मौत हो गई है जिबकि दो मजदूर गंभी रूप से घायल हो गए है सूची नामलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने लोगों की मदद से सभी मजदूरों को निकाल कर अस्पताल भेज़ा अब ये दो मजदूर इसके अंदर दब गया है दिवारती 10-15 भी ठाइट की गहराई में और वो मट्टी की दहांगिर के इन लोगों बे जिसमें टैंक में और टैंक रखा हुआ था तेल का और मट्टी के मलबे में ये लोग आपस में मिलके दब गया है जिसे हमने मौके प में पता लगा हम 6-7 लोग आए एक को हमने बचा दिया एक लड़का उन्दे स्कोर्ट हना खतम हो गया उधर का भी टाइम लगया निकाने में ये जो लड़का जो बचा है वो परेली का था और जो ये खतम हो गया लड़का ये निहाख था सालमाबाद का बरहरे जबाद य उतर प्रदेश की खबरों में फिलहाल इता ही तमाम खबरों के लिए देखते रही प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार